इनकी एहसान करके दवाई लगवा ली हमने, वो बहुत नहीं, अब इनकी रिपोर्ट ही माने हम। कोई अंग्रेज उठ के कुछ भी बोल देगा हम मान लेंगे। अब नहीं भाई, अब हम इनकी बातों में आना नहीं है। जब हम मरेंगे तब हम देखेंगे, उसके बाद तब हम बात करेंगे। उससे पहले कोई डरने की जरूरत नहीं है दोस्तों। जिस दिन आप मर जाओ उस दिन आप हकदार हो अगले दिन बात करने के, उस दिन आप लड़ लेना कि कोर्ट केस डाल देना। चार लोगों को अगर मार्स का एनवायरनमेंट बनाएंगे फिर उनको वहां छोड़ देंगे। अबे आज ये चार लोग जाएंगे, जब तक मार्स पे जाने का टाइम आएगा तो मर भी जाएंगे। क्या फायदा हो रहा है इसका? या तो ऐसा हो कि भाई अभी हम इनको ट्रेनिंग देना है, फिर ये तीन महीने बाद मार्स पे चले जाएंगे। नहीं हो रहा है ऐसा भाई। NASA से कोई नहीं है। NASA ने सिर्फ एक चीज अच्छी दी है दुनिया को, मोहन भार्गव जो हमारे देश वापस आ गया था स्वदेश फिल्म में, हमारे यहाँ बिजली बना दी थी। जय दोस्तों, मेरा नाम है Rrajesh सर, जो आप मुझे बुलाते हैं क्योंकि हम UPSC क्लास लेते हैं। और इस हफ्ते क्या रहा देश के अंदर, सारी खबरें चटपटे अंदाज में मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि भाई तैयारी जरूरी है। कुछ भी चलता रहे, कोई भी शो आता रहे, फिल्म आती रहे, कोई भी मैच चलते रहे, वो अपनी तरफ है, अपनी साइड है। आपकी पढ़ाई जारी रखनी चाहिए। आप देश को आगे लेके जाने के लिए यह एपिसोड मैं करता रहूंगा और आप यहाँ से तैयारी करते रहे भाई। लेकिन सबसे बड़ी खबर जो इस दौर देश में चली है भाई, टेंशनें बढ़ चुकी हैं कि Covishield वालों ने बोल दिया है कि भाई हमारी दवाई में तो फॉल्ट है, अब तुम बच नहीं सकते, अगर कुछ भी हो सकता है। लोगों ने जा जाके अपने सर्टिफिकेट निकाले, ढूंढा मैंने कौन सी वैक्सीन लगवाई थी, टेंशन ली कि भाई मैंने कौन सी लगवाई थी, मेरी गर्लफ्रेंड ने कौन सी लगवाई थी, ये ना बच जाए कहीं। सबने एक दूसरे का वो देखा। मतलब ये ऐसा माहौल हुआ जिसपे लोग खुश भी हुए और लोगों के दिमाग भी चले कि यार शिट यार मैंने Covishield लगवा ली और पापा वगैरह ने कोवैक्सीन लगाई, मेरी प्रॉपर्टी भी इनको जाएगी, आज ही बंटवारा करा लेता हूँ। बहुत सारी ऐसी चर्चाएं होनी शुरू हुई कि Covishield की वजह से क्लॉट्स बन रहे हैं, जिसकी वजह से लोग मर रहे हैं। बीते कुछ सालों में ऐसे खबरें आई भी थी कि चलते चलते कम उम्र के बच्चे, लोग, हेल्दी लोग जिमों में, सड़कों पे चलते चलते उनको हार्ट अटैक आ रहा था, मर जा रहे थे। और अब जाके भारत में तो ऐसी कोई रिपोर्ट आई नहीं है, वैसे हम उसकी मानेंगे नहीं, अंग्रेज अंग्रेजों क्यों माने, इनकी एहसान करके दवाई लगवा ली हमने, वो बहुत नहीं, अब इनकी रिपोर्ट ही माने हम। कोई अंग्रेज उठ के कुछ भी बोल देगा हम मान लेंगे। अब नहीं भाई, अब हम इनकी बातों में आना नहीं है। जब हम मरेंगे तब हम देखेंगे, उसके बाद तब हम बात करेंगे। उससे पहले कोई डरने की जरूरत नहीं है दोस्तों। जिस दिन आप मर जाओ उस दिन आप हकदार हो अगले दिन बात करने के, उस दिन आप लड़ लेना कि कोर्ट केस डाल देना। उससे पहले बिल्कुल ऐसा पैनिक क्रिएट करने की कोई बात ही नहीं है। हो गई दवा भाई, दवाई तो सारी खराब हो जाती है, लेकिन ऐसा उन्होंने बोला है कि दस लाख में से किसी एक को होगा। अब आप अपने आप को इतना पनौती मानते हो, इतना मनुष्य मानते हो, जो कि मुझे लगता है हर इंसान मानता है, मैं, मैं मेरी किस्मत खराब है। तो भाई अब वही है कि जी लो, हंस लो, खेल लो, क्या पता कल हो ना हो। पर भाई सबसे ज़्यादा तो मुझे लगता है Covishield ही लगी थी। मैंने भी दोस्तों Covishield लगवाई थी। पर सब बदकिस्मत हो ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि चार लोग किस्मत वाले हैं, वो जा रहे हैं मार्स पे रहने के लिए। और हेडलाइन भी ऐसी थी तो मैंने ऐसी बोल दिया, लेकिन इसमें ट्विस्ट है। NASA क्या कर रहा है, एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है कि वो मार्स का एनवायरनमेंट बनाएगा और चार लोगों को वहां रखा जाएगा। NASA इतना क्यों है,
NASA वाले बहुत खतरनाक हैं।
क्या जरूरत है इस चीज की यार? चार लोगों को हम रखेंगे क्योंकि वो मार्स के एनवायरनमेंट में रहेंगे, फिर क्या फायदा हो जाएगा इससे? चार लोगों को थाईलैंड भेजो, कितनी खुशी होगी। चार लोगों को नॉर्वे भेज दो, तो फालतू चीजें देखेंगे, जीवन में खुश रहेंगे। क्या क्या फायदा है इस चीज से? चार लोगों को अगर मार्स का एनवायरनमेंट बनाएंगे फिर उनको वहां छोड़ देंगे। अबे आज ये चार लोग जाएंगे, जब तक मार्स पर जाने का टाइम आएगा तो मर भी जाएंगे। क्या फायदा हो रहा है इसका? या तो ऐसा हो कि भाई अभी हम इनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, फिर ये तीन महीने बाद मार्स पर चले जाएंगे। नहीं हो रहा है ऐसा भाई। NASA से कोई नहीं है। NASA ने सिर्फ एक चीज़ अच्छी दी है दुनिया को, मोहन भार्गव जो हमारे देश वापस आ गया था स्वदेश फिल्म में, हमारे यहाँ बिजली बना दी, इसके अलावा कुछ नहीं दिया भाई इन्होंने। इतनी निल्ले फालतू लोग हैं, फालतू खर्चे करते रहते हैं। कभी हमने टेलीस्कोप बना दिया है, अभी हम इससे एक तारा देखेंगे जिसकी जाटू से धुंधली में जा रही है, क्या करें हम? और फिर हमने बता देंगे इस पे जाने के लिए तो हमें कई सौ साल लग जाएंगे। क्या क्या फायदा हुआ इसका? हम Instagram की डीपी पे लगाएं बस, हम हम भी खुश हो जाते हैं, वो देखो तारा दिख गया, और क्या ब्लर है पूरा। हर महीने एक वो आ जाता है, एक प्लेनेट निकला है जो एकदम धरती जैसा है, वहां रह सकते हैं, लेकिन हजार करोड़ वर्ष दूर है। क्या फायदा हो गया हमारा उससे? अब यहाँ उम्मीद होती है सही है यार, दिल्ली में पॉल्यूशन हो रहा है, इस प्लेनेट पे चलेंगे, अरे भाई इतना दूर है कैसे चले जाएं। NASA है, नल्ले लोग हैं, फालतू का पैसा खर्चते हैं भाई, कोई मकसद नहीं है इनके जीवन का, इनका मकसद है पैसों में आग लगानी। चार आइडिया दे देते हैं कि भाई हॉलीवुड वाले पिक्चर बना ले हमारी, इसके ऊपर, इसके अलावा कुछ नहीं करते भाई। हमारे वाले कर रहे हैं भाई, हर चौथे महीने एक सैटेलाइट जाती है, चार काम आते हैं, समझ में आता है भाई क्या होगा इससे, इससे क्या फायदा होने वाला है हमें नहीं पता। चार लोग एक कमरे में रहेंगे तो क्या करेंगे, सबको पता है क्या करेंगे। सबसे पहले जाके देखेंगे Mars में, देखें कैसे कर सकते हैं, यही करेंगे वो सबसे पहले। कम ग्रेविटी में देखे ट्राई करके कैसे होगा, हमें नहीं पता। इसके लिए इतना पैसा खर्चने की क्या जरूरत है यार, बंद करो भाई ये सब बंद करो। अमेरिका हो चुका है, मानो या ना मानो। और बुरी खबर तो बैंगलोर के लिए भी बहुत आ रही है कि भाई बैंगलोर के पास अब पानी नहीं बचा, ट्रैफिक तो उनका था ही, अब उनका मौसम भी गर्म हो चुका है, अड़तीस डिग्री टेम्परेचर पहुंच चुका है वहां पे, और मतलब उनकी तो हो गई हो माय गॉड ये कैसे हो गया। बैंगलोर वाले जितने चौड़ दिखा सकते थे अब उनके पास कुछ भी नहीं बचा भाई, उससे ज्यादा पानी यहाँ बह रहा है दिल्ली में, पौधों में डल रहा है, सड़क पे टैंकर आते हैं डाल के चले जाते हैं। वहाँ पे टैंकरों को बड़ी बड़ी सोसाइटी में जाना पड़ रहा है पानी के लिए। सोचो इतने अमीर अमीर लोग यार, उसके मालिक सीईओ जीओ सब बेचारे लगे पड़े हैं लाइनों में बाल्टी ले लेके। क्या बचा है यार, इतनी गर्मी हो रखी है, हीट वेव आ गई है, कुछ एंजॉय करने के लिए बचे ही नहीं है बैंगलोर के पास। तुम्हारे तो नेता भी बाहर है भाई। अब इतनी हीट वेव आ चुकी है, ग्लोबल वार्मिंग हो चुकी है, लेकिन NASA वो चार लोगों को Mars में भेज रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग पे कुछ नहीं कर रहे हैं। और एक खबर जो मुझे पढ़ के बड़ा मजा आया, पुणे की खबर है। एक इंसान जो एक टॉक्सिक वर्क कल्चर में रहता था, काम करता था, उसने जॉब छोड़ने का डिसाइड किया। जॉब छोड़ी, जिस दिन जॉब छोड़ी ढोल मंगाया बाहर और जम के डांस किया ऑफिस के सामने।
Sorry sir, bye bye. बजाओ।
बढ़िया है भाई, ऐसे बदला ले लो। मैं भी एक दिन ऐसे डांस करूंगा शादी में अपनी, ऑब्वियसली मेरा ऑफिस तो टॉक्सिक है ही नहीं, तो एंजॉय चलता है पूरा। और जो सेम वीडियो है उसमें दिख रहा है कि भाई वो नाच रहा है और पीछे उसका मैनेजर खड़ा हुआ है। अब इसमें देखो नुकसान किसका हो रहा है, ठीक है, उसने ढोल मंगाया, उसका पैसा खर्च हो गया, अब वो नाच भी रहा है, उसकी एनर्जी जा रही है, और डांस कौन देख रहा है, मैनेजर देख रहा है। अब मुझे तो ये लग रहा है कि मैनेजर के ज्यादा मजे आ रहे हैं, ढोल वालों के मजे आ रहे हैं, उसका क्या। अब भाई आपको एंजॉय करना था, आप चले जाते किसी क्लब व्लब में जाके नाच लेते। देखा गया तो उल्टा हो गया भाई, ये उस बंदे का नुकसान हो गया जिसने भी उसको ये सलाह दी, सलाह दी भाई गुस्सा निकालना है, ढोल ढोल वाले भाई से, भाई कमीशन है मेरा, मैंने दिला दी। गुस्से में आप कोई डिसीजन लेते हैं, नुकसान भी हो सकता है आपका। ये आज की सीख है आपके लिए, हर एपिसोड के बाद सीख मिलती है ना, ये आज की सीख है आपके लिए। आपको अगर गुस्सा आ रहा है तो ऐसा नहीं कमेंट में लिख, कुछ, कुछ भी मत लिखो, अच्छा लिखना सोच समझ के बाद में। और भाई ऐसा नहीं है तुम कमेंट बॉक्स में लिखना शुरू कर दो कि भाई वो बंदा शुभम तो नहीं था। <laughs> नहीं, वो शुभम नहीं था भाई, शुभम यहीं से आराम से बातचीत करके गया है। ऐसा कोई टॉक्सिक वर्क कल्चर उसे मिलता मिला नहीं यहाँ पे भाई, सब ऐसा हंसी मजाक से ही चलता रहा है। बाकी कोई खबर मुझसे छूट गई हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दे, मैं सारे कमेंट्स पढ़ रहा हूँ दोस्तों अपने हौसला अफजाई के लिए, इसलिए अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखे। आप कितना साथ देना चाहेंगे, सपोर्ट करना चाहेंगे, सब अपना कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख दे, मैं पढ़ रहा हूँ। अगले वीडियो में हम उन सब पे बातें करेंगे। बाकी ये वीडियो कैसी लगी आपको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो में फिर आ जाना भाई, नोटिफिकेशन ऑन करके रखो। मिलते हैं।